नमस्कार मित्रों, क्या आपका नाम आकाश है या आपका नाम अजय है या आपका नाम अंकित है? यानी कि अगर आपका नाम इंग्लिश अल्फ़ाबेट के ए अक्षर से शुरू होता है तो यह वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि A naam wale logo के सम्पूर्ण जीवन का फलादेश क्या होगा, A naam wale logo के सम्पूर्ण जीवन में क्या-क्या परिवर्तन, क्या-क्या बदलाव होगा। अगर आप ये जानना चाहते हैं तो सबसे पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो के नीचे जय हनुमान कमेंट कर दें। इसके अलावा इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुनने का प्रयास करें।
मित्रों, अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टाग्राम का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो आप लिंक पर क्लिक करें और इंस्टाग्राम पे आप मुझे फॉलो कर लें। तो अब हम आगे बढ़ते हैं।
मित्रों, ये जो A naam wale log होते हैं, इन लोगों के लिए सबसे लकी बिजनेस क्या होता है, यानी कि फलदायी व्यवसाय क्या होता है, सबसे पहले इसके बारे में बात करते हैं। A naam wale log अगर कृषि यानी कि खेती करते हैं तो खेती के क्षेत्र में आपका भाग्य उदय अवश्य होगा। खेती के अलावा अगर आप अपने देश की सेवा करना चाहते हैं, यानी कि अगर आप सेना में जाना चाहते हैं तो इस काम को करने में भी आपके समय का साथ आपको अवश्य मिलेगा। इसके अलावा अगर आप पुलिस में जाते हैं तो यह भी आपके लिए बहुत ज़्यादा फलदायी होगा। इसके अलावा अगर आप राजनीति करते हैं तो यह भी आपके लिए बहुत ज़्यादा बेहतर होगा। राजनीति के अलावा अगर आप अन्वेषण करते हैं या फिर अगर आप स्पोर्ट के क्षेत्र में जुड़ते हैं तो इस क्षेत्र में भी आपका बहुत ज़्यादा फायदा होगा। मित्रों, A naam वालों का व्यक्तित्व बहुत ज़्यादा निडर होता है। A naam wale log बहुत ज़्यादा साहसी, उद्यमी, जिद्दी लेकिन स्वेच्छाधारी होते हैं। इसके अलावा A naam wale logo को उनके पूरे जीवन काल में जो रोग परेशान करेगा, जिस रोग के कारण, जिस बीमारी के कारण आपको परेशानी होगी, वो रोग है आंत्रशोथ, रक्त विकार, नेत्र विकार, इसके अलावा सिर संबंधी रोग।
मित्रों, आपके स्वास्थ्य हेतु जो खराब समय है, आपके सेहत के लिए जो खराब वर्ष है, वो वर्ष है जब आपकी आयु तीन वर्ष की होगी, जब आपकी आयु ग्यारह वर्ष की होगी, पंद्रह वर्ष की होगी, इक्कीस वर्ष की होगी, सत्ताईस वर्ष की होगी और पैंतालीस वर्ष की होगी। यानी कि आपके पूरे जीवन काल में ये छः वर्ष हैं जिन वर्षों के दौरान आपको परेशानी का सामना बहुत ज़्यादा करना पड़ेगा। मित्रों, आपके लिए भाग्य उदय का समय है, भाग्योदय का वर्ष है सोलह, अठारह, बाईस, अट्ठाईस, बत्तीस, तैंतीस, छत्तीस, पैंतालीस, छियालीस, चौवन और बासठ। ये कुछ वर्ष हैं जिन वर्षों के दौरान आपका भाग्योदय होगा। मित्रों, आपके पूरे जीवन में मंगलवार का जो दिन होगा वो आपके लिए बहुत ज़्यादा शुभ यानी कि अच्छा होगा, लेकिन शुक्रवार और शनिवार का दिन आपके पूरे जीवन में आपके लिए बहुत ज़्यादा कष्टकारी यानी कि खराब होगा। आपके पूरे जीवन में आपके लिए भाग्यशाली रंग है सफ़ेद, गुलाबी, पीला, नारंगी और कत्थई। ये कुछ रंग हैं जो कि आपके पूरे जीवन काल में आपके लिए बहुत ज़्यादा भाग्यशाली होगा। तो यही था आपके पूरे जीवन का महत्वपूर्ण फलादेश। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो के नीचे जय बजरंग बली कमेंट कर दें। इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें। धन्यवाद।